मुस्लिम बहुल देश इंडोनेशिया के बाली राज्ये में भगवान श्रीराम के सखा और किश्किंधा नरेश सुग्रीव के नाम पर पहला हिंदू विशिविद्याले खोला जाएगा बाली राज्ये में पहले एक हिंदू धर्म संस्थान नब्बे के दशक में स्थापित किया गया था राष्टपती के आदेश अनुसार अब इसे देश के पहले हिंदू विशिविद्याले में बदल दिया गया है प्रेजिडेंशल रेगुलेशन के तहट देन पासर के हिंदू धर्म स्थेट इंस्थिट्यूट को देश की हिंदू स्थेट युनिवर्स्टी बना दिया गया है इस विश्विद्याले का नाम आई गुस्ती बागा सुग्रीव स्टेट हिंदू युनिवर्स्टी रखा गया है यह regulation पिछले हफते ही लागू किया गया है यह सर्व विदित है कि मुस्लिम बहुल देश होने के बावजूत इंडोनेशिया में भारतिय संस्कृती वा परंपरा में रसी बसी रामायन जीवन्त दिखाई देती है यहां की रामदिला विश्व भर में प्रसिध है राष्टपती दुआरा किये गए इस विशेश प्रावधान का उदेश है हिंदू उच्छ शिक्षा को प्रोच साहन और बड़ावा देना है इस विश्विध्याले में प्रिशासक हिंदू हायर एजुकेशन प्रोग्राम के साथ साथ हिंदू हायर एजुकेशन प्रोग्राम को सपोर्ट करने वाली विभिन विधाओं को जोडने का भी कारे करेंगे इसके साथ ही हिंदू धर्म स्टेट इंस्टिटूट की सभी प्रकार की परिसंपत्यां भी अब सुग्रीव हिंदू विश्विद्याले के नियंत्रण में ही होंगी कुल मिलाकर इसे भारतिय संस्कृति वा परंपरा के विस्तार के साथ रामायन की अमरकता को मिल रही सुविकृति का ही परिणा माना जाएगा बड़े भाई बाली के नाम से चर्शित राज्ये में छोटे भाई सुग्रीव के नाम पर एक बड़े हिंदू विश्विद्याले की स्थापना सुआगत योग्या कदम ही माना जाएगा अगर हिंदूस्तान में अब कोई हिंदू युनिवर्सिटी सरकार खोलने का प्रियास करे तो तथाकतित सैकुलर और टुकड़े टुकड़े गैंग जमीन आसमान एक कर देगा फेक प्रोपेगंडा फलाया जाएगा कि सम्विधान खतरे में आ गया है इंडोनेशिया के लोगों ने अपना धर्म भले ही बदल लिया हो लेकिन अपने पूर्वज नहीं बदले हैं वो अपनी महान संस्कृति को समारने और संरक्षित करने का काम लगातार कर रहे हैं